नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनिल कुमार रजक, आप देख रहे हैं मैथ्स सॉल्यूशन। चलिए तो चलते हैं, आज हम आपको पढ़ाएंगे क्लॉक का पार्ट थ्री मतलब टाइप थ्री। तो उसमें क्या होता है कि कोई मिनट की घड़ी में मिनट की सुई है तो घंटे की सुई को मतलब साठ मिनट में पार कर लेती है, या तीस मिनट में पार कर लेती है, या पचास मिनट में पार कर लेती है, या सत्तर मिनट में पार कर लेती है। तो मतलब वो कुछ मतलब दो चौबीस घंटे या अड़तालीस घंटे में कितनी तेज़ हो जाएगी या स्लो हो जाएगी। तो मतलब इस तरीके से सवाल आते हैं एसएससी में और रेलवे में। तो उसकी एक ट्रिक है, मैं आपको बताऊंगा, वो समझ जाएंगे तो आप सिर्फ पाँच सेकंड में उसका जवाब दे देंगे। चलिए तो सीखते हैं उस ट्रिक को। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अंत में वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं हर तरीके हर रोज़ वीडियो बनाता हूँ और मैथ्स की भी अपनी वीडियो डली है प्लेलिस्ट में, जाके देख लीजिए। चलिए तो शुरू करते हैं। चलिए तो आपको एक एग्जाम्पल के ज़रिए से बताते हैं इस क्वेश्चन को कि मतलब पहले तो आप क्वेश्चन देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा स्क्रीन पे, तो उससे आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके क्वेश्चन की ट्रिक मैं बता रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको एक नॉलेज की बात बता दूं कि कोई भी मिनट की सुई होती है घड़ी में, तो वो अपने घंटे की घड़ी के संपाती कितने मिनट में होती है, मतलब वो एक दूसरे से कितने मिनट में वो मतलब एक दूसरे को कितने मिनट में मतलब वो ओवरलैप करती हैं। मतलब जैसे ये यहाँ पर देखो, ये ओवरलैप नहीं है, मतलब वो ऐसे कब होती हैं ओवरलैप, मतलब एक के ऊपर एक, मतलब संपाती कब होती हैं, कितने मिनट में होती हैं, वो होता है पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह मिनट, ये होता है फिक्स टाइम। इतने मिनट में वो एक दूसरे के ऊपर मतलब संपाती होती हैं, ओवरलैप होती हैं। तो इससे रिलेटेड हमारी ट्रिक बनी है, तो उसको देख लीजिएगा, तो आपके इस तरीके के क्वेश्चन सारे हल हो जाएंगे। चलिए तो शुरू करते हैं क्वेश्चन और देखते हैं। चलिए तो क्वेश्चन इस प्रकार है, देखते हैं, पढ़ते हैं। यदि एक घड़ी में मिनट की सुई घंटे की सुई को साठ मिनट में पार कर लेती है, ठीक है, तब घड़ी बाईस घंटे में कितनी धीमी अथवा तेज हो जाएगी। वो कह रहा है एक घड़ी में कोई मिनट की सुई है, मिनट की सुई है, घंटे की सुई को साठ मिनट में पार कर लेती है, साठ मिनट में पार कर लेती है मतलब, और एक्चुअल टाइम कितना होता है, पार नहीं मतलब संपाति का टाइम कितना होता है, पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह। मतलब वो संपाति कब होती है, मिलती कब है, एक से एक के ऊपर एक कब मिलती है, मतलब ऐसी कब होती है, कब होती है वो पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह मिनट में होती है। लेकिन क्वेश्चन में क्या कह रहा है, वो साठ मिनट में पार कर ली थी, मतलब साठ मिनट में भी क्रॉस कर गई घूम के, तो इसका मतलब वो क्या चल रही है, तेज चल रही है, मतलब फास्ट चल रही है। इससे अगर कम समय हो, पैंसठ से पर सही पाँच बटे ग्यारह से अगर कम समय में पार करती हो तो मतलब वो घड़ी फास्ट चल रही है, और अगर इससे ज़्यादा समय ले रही है तो इसका मतलब वो घड़ी स्लो चल रही है, ठीक है। तो ये आपका बेसिक है थोड़ा। तो चलिए देखते हैं।
मतलब अब देखते हैं वो क्या कह रहा है, एक घड़ी में मिनट की सुई घंटे की सुई को साठ मिनट में पार कर लेती है, तब घड़ी बाईस घंटे में कितनी धीमी अथवा तेज होगी। तो इससे तो पता चल ही गया है कि हंड्रेड परसेंट फास्ट चल रही है क्योंकि साठ मिनट में पार कर रही है, जबकि संपाति कब होती है, इतने मिनट में होती है, पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह में, मतलब वो मिलती है, जबकि साठ मिनट में वो पार कर चुकी, इसका मतलब वो फास्ट चल रही है घड़ी। तो ठीक है, अब देखते हैं ट्रिक को, अपनी क्या ट्रिक, अपनी ट्रिक क्या है। ए है पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह माइनस टाइम अपॉन टाइम गुणे टोटल टाइम। ये है टोटल टाइम किसमें है, घंटे में है और डेज में है, मतलब तो वो देखिए इसमें अपना टोटल टाइम कितना दिया हुआ है। टोटल टाइम मतलब देखो टाइम से बताते हैं आपको। सबसे पहले टाइम क्या होता है, टाइम वो होता है इसको मतलब जितने समय में वो घंटे की सुई को पार कर रही हो, मिनट की सुई पार कर रही हो घंटे की सुई को, ठीक है, ठीक है, पार कर रही हो, ठीक है, ये होता है टाइम, ठीक है। और ये टोटल टाइम कितना होता है, मतलब वो कुछ घंटों बाद कितनी तेज होगी या स्लो होगी, मतलब जितने घंटे बाद। और टोटल टाइम कितना क्या है, टोटल टाइम है मतलब कुछ घंटों बाद, मतलब कुछ घंटों बाद, ठीक है, मतलब जितने भी घंटे बाद, मतलब वो पूछे कि कितने स्लो हो रही है, तो वो अपन ने इसको मतलब बता दिया है कि आपको उससे टाइम और टोटल टाइम में थोड़ा अंतर पता चल जाए और कुछ नहीं है। बाकी ये ट्रिक है, इसको समझ लीजिएगा, बहुत ही आसान है। चलिए तो अपन ट्रिक में रखते हैं क्वेश्चन के वैल्यू और आंसर तुरंत अपन को मिल जाएगा, ठीक है। देखिए अब क्वेश्चन पे भी आप देखिए, क्वेश्चन देखिए वो कह रहा है एक घड़ी मिनट की सुई कितने मिनट में पार कर रही है, साठ मिनट में। तो देखो अपन को तो क्या करना है, सिंपल पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह माइनस कितने में, साठ मिनट में पार कर रही है ना, साठ मिनट इधर लिख दिए, नीचे भी साठ क्योंकि ये सब टाइम सेम है। अब देखो कह रहा कि बाईस घंटे में कितनी धीमी अथवा तेज होगी, मतलब कुछ, मतलब बाईस घंटे में कुछ घंटों बाद की बात कर रहे हैं, तो कितना होता था, ये है टोटल टाइम बाईस, ठीक है। अब देखो पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह में से साठ जाएंगे तो कितना बचेगा, सीधा सीधा पाँच बटे ग्यारह बच जाएगा ऊपर, पाँच बटे ग्यारह, सॉरी पाँच सही कितना बचेगा, देखो पाँच सही पाँच बटे ग्यारह ही तो एक्स्ट्रा है साठ से, तो मतलब पाँच सही पाँच बटे ग्यारह बच जाएगा, ठीक है, ऊपर नीचे साठ गुणे बाईस, ठीक है। अब देखो ग्यारह पन्ना पचपन पाँच साठ, इधर देखो इधर करेंगे इसको सॉल्यूशन, ग्यारह पन्ना पचपन पाँच और साठ, साठ बटे ग्यारह बट्टे में साठ और गुणे में कितने बाईस, ठीक है, सॉरी बाईस, कितना है गुणा में बाईस, ठीक है। अब ये देखो इस क्या होता है, इसके नीचे एक है तो इसको इसमें गुणा हो जाएगा, ऊपर से नीचे, ठीक है, ये तो आपको आता ही होता। साठ बटे साठ गुणे ग्यारह गुणे बाईस, ठीक है, तो साठ से साठ कैंसिल हो जाएगा, ग्यारह दूनी बाईस, तो कितना आ जाएगा दो घंटे, ये दो घंटे हावर, मतलब ये घंटे में दिया है टाइम तो घंटे ही में आएगा टाइम, ठीक है, मतलब हावर दो घंटे मतलब तेज हो जाएगी, क्योंकि देखो साठ मिनट में पार कर रही है तो मतलब तेज चल रही है, तो और तेज होगी आगे चल के, तो मतलब दो घंटे फास्ट हो जाएगी, मतलब फास्ट या तेज, ठीक है, दो घंटे तेज आ जाएगा आंसर, ठीक है। अगर एक कैलकुलेशन आपको इधर से थोड़ी आसानी से समझ में नहीं आ रही हो तो आप खुद कर लीजिए, आराम से आ जाएगा, ठीक है, दो घंटे आ जाएगा, ठीक है। कितना टाइम आ गया, दो घंटे तेज हो जाएगी वो, ठीक है। अगर स्लो हो रही होती तो दो घंटे स्लो हो जाती, लेकिन हमारी गाड़ी कितनी फास्ट चल रही ना, तो वो दो घंटे तेज हो जाएगी। चलिए तो देखते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल, उससे आपको और ज़्यादा समझ में आएगा। चलिए तो देख, देखते हैं दूसरा क्वेश्चन कि यदि ये घड़ी में मिनट की सुई घंटे की सुई को पैंसठ मिनट में पार कर लेती है, तब घड़ी एक दिन में कितनी धीमी अथवा तेज हो जाएगी। एक दिन में मतलब या चौबीस घंटों में कितनी धीमी या तेज। वो कह रहा है पैंसठ मिनट में पार कर लेती है, पैंसठ मिनट में पार कर रही, मतलब पैंसठ मिनट में पार कर लेती है। और अपना एक्चुअल टाइम कितना होता था संपाती होने के लिए, पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह। देखो पैंसठ तो ये पैंसठ ही बार, लेकिन पाँच बटे ग्यारह ये थोड़ा ज़्यादा टाइम है, कुछ ज़्यादा टाइम लेती थी संपाती होने में, लेकिन ये तो कम ही समय में पार कर रही, तो मतलब ये घड़ी तेज चल रही, तो आंसर क्या में आएगा, फास्ट में आएगा, ठीक है। तो अपन देखते हैं अपनी ट्रिक क्या थी। अपनी ट्रिक थी पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह माइनस टाइम अपॉन टाइम, ठीक है, multiply total time, total time, ठीक है, ठीक है। अब देखो पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह, टाइम कितना है अपना, अपना टाइम मतलब जो जितने मिनट में पार करती है वो होता था टाइम अपना, तो पैंसठ मिनट में पार कर रही, ठीक है, तो पैंसठ मिनट नीचे भी आएंगे। अब देखो टोटल टाइम कितना दिया, टोटल टाइम दिया है चौबीस घंटे, मतलब एक दिन की पूछ रही ना, तो टोटल टाइम कितने दिया है चौबीस घंटे, तो मतलब एक दिन में तो चौबीस घंटे होते तो चौबीस लिखेंगे इधर चौबीस, ठीक है। अब घटाएंगे तो ऊपर बचेंगे कितना, पाँच बटे ग्यारह, क्योंकि पैंसठ में से पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह में से पैंसठ जाएंगे तो कितने बचेंगे पाँच बटे ग्यारह, और नीचे कितना है पैंसठ, तो पैंसठ नीचे कितना है पैंसठ, ठीक है, गुणा चौबीस, ठीक है। अब पैंसठ का इसमें गुणा हो जाएगा, ठीक है, कैलकुलेशन करना तो आपको आता ही होगा था, क्योंकि देखो नीचे वन होता है, इसमें इसमें मल्टीप्लाई होता है, इसमें इसमें मल्टीप्लाई होता है, ठीक है। तो पाँच बटे ग्यारह गुणे पैंसठ और गुणे ये अपना चौबीस अलग से, ठीक है। पाँच से गया तेरह बार, तेरह पन्ना पैंसठ होता है ना। अब देखो तेरह से गुणा में करो ग्यारह में, तो ऊपर तो देखो चौबीस है, चौबीस और तेरह एकम तेरह की तीन हासिल एक, तेरह एकम तेरह एक चौदह, तो चौबीस बटे एक सौ तैंतालीस मतलब हावर, चौबीस से ही एक बटे तैंतालीस घंटे वो कितना होगी फास्ट, मतलब तेज होगी, क्योंकि अपनी घड़ी तेज चल रही ना, क्योंकि कम इससे कम ही समय में पार कर रही, तो मतलब इसका तेज चल रही है। तो अपना कितना आंसर आ जाएगा चौबीस बटे एक सौ तैंतालीस घंटे तेज, मतलब तेज हो जाएगी वो, मतलब कितने अड़तालीस चौबीस सॉरी चौबीस घंटे बाद, ठीक है। चलिए, तो अगर आपको हमारी ट्रिक हेल्पफुल लगी हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।